नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर जिसका नाम है Simple Banking. आज की इस वीडियो में हम National Equity Fund Scheme के बारे में जानकारी लेंगे। इसमें हम देखेंगे कि यह स्कीम क्या है, इसमें कौन पात्र है लोन लेने के लिए, project cost क्या है और किस तरह का सहायता इस स्कीम के द्वारा दिया जाता है। सबसे पहले हम बात करते हैं इस स्कीम को किसने सेटअप किया। तो National Equity Fund Scheme Small Industries Development Bank of India SIDBI के द्वारा स्थापित किया गया है। इस स्कीम में आपको मार्जिन मनी में जो कमी अगर किसी एंटरप्रेन्योर को आ रही है तो उस मार्जिन मनी की भरपाई के लिए यह लोन दिया जाता है। मान लेते हैं कि एक लोन, एक प्रोजेक्ट आपको सेटअप करना है और उस प्रोजेक्ट में मान के चलिए कि आपको 25% अपना पैसा लगाना था, लेकिन आपके पास मात्र 10% पैसा है, तो 15% आपको इस National Equity Fund Scheme के तहत sidbi के द्वारा सहायता मिल जाएगी, sidbi के द्वारा आपको लोन मिल जाएगा। यह स्कीम नए और पुराने दोनों तरह के लोन के लिए है। पुराने लोन में अगर आप एक्सपेंशन करना चाहते हैं, अपने यूनिट को और भी बड़ा बनाना चाहते हैं या अपने यूनिट के टेक्नोलॉजी को अपग्रेड करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको इस स्कीम के तहत सहायता प्राप्त हो जाती है। लेकिन इस स्कीम में सहायता लेने के लिए एक प्री रिक्विजिट है कि रीफाइनेंस फैसिलिटी sidbi के द्वारा ही प्राप्त किया जाना चाहिए। तो ऐसे लोन जिसको कि sidbi ने रीफाइनेंस फैसिलिटी दिया है, उस स्कीम के लिए यह National Equity Fund Scheme applicable होगा। जहां तक project cost की बात है तो चाहे वो नया प्रोजेक्ट हो या पुराना प्रोजेक्ट, दोनों ही तरह के प्रोजेक्ट के लिए total amount including margin money 50 lakh से ज़्यादा का अमाउंट नहीं होना चाहिए। और नेचर और assistance, nature and amount of assistance की अगर हम बात करें तो project cost का 25% आपको असिस्टेंस दिया जाता है। इसमें अगर मान लेते हैं कि 100 रुपया project cost है तो 25 रुपये आपको National Equity Fund Scheme के तहत सहायता दी जाएगी और मैक्सिमम जो सहायता होगी वो 10 लाख पर प्रोजेक्ट, मतलब एक प्रोजेक्ट में अधिकतम 10 लाख रुपए तक की सहायता आपको मिलती है।
इंटरेस्ट रेट और सर्विस चार्ज की जहाँ तक बात है तो जो भी बैंक आपको लोन देगा वो अपना रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज करता है और सर्विस चार्ज के रूप में बैंक आपसे 5% पर ईयर, मतलब सालाना आपसे 5% सर्विस चार्ज के रूप में लेता है, जिसमें से कि 1% तो बैंक का होता है, बाकी 4% sidbi को भेज दिया जाता है। इस लोन को चुकाने की जो अवधि है वह है 7 साल की। तो 7 इयर्स के अंदर में आपको लोन को पूरा चुकाना होता है। तो मैं समझता हूं कि National Equity Fund Scheme के बारे में आपको अच्छी जानकारी मिल गई होगी। अगर कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। इस वीडियो को अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और संबंधियों के साथ भी शेयर करें। यह वीडियो अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और पास में जो घंटी का आइकन है उसे भी दबा दें, जिससे कि मेरी वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धूम मचाते रहिए। धन्यवाद।